हलो विबर, आप सबी का चीजी code में सौगत है आज के इस विडियो में हम लोग टाइप चेकिंग के बारे में बात करेंगे स्मार्ट कास्टिंग के बारे में बात करेंगे देखेंगे की ये कैसे यूस Olot है हमारे लिए तो शुरू करते हैं मारा लेक्ष uh तो इसको code के थ्रूँ ही समझते हैं तो यहाँ पर आप दिख सकते हैं कुछ classes और interfaces बने हुए हैं already यह हमने last video में बनाये थे तो यहाँ पर आप दिख सकते हैं simple interface है मेरे पास draggable नाम का जिसके अंदर एक drag function है उसके बाद हमने एक abstract class बनाई है जो कि एक base class है shape नाम की और उसने draggable interface को implement किया हुआ है इस shape class के इंदर हमार पास एक area method है जो कि एक abstract है उसके बाद हमने एक circle class बनाई जो इस shape class से नहरेट करती है तो हमने यह वाले methods इनको override कर दिया तो similarly हमने एक player class बनाई है जो कि इस draggable interface को implement करती है और यहाँ पर हमने drag function को override किया और इसके इंदर अपना method है same I name करके जो इसकी property को print करेगा तो यह simple classes और interface है हमार पास तो दिखने टाइप checking होती क्या है तो सबसे पहले यहाँ पर हम objects बनाते है तो यहाँ पर हम लिखता हूँ val circle यहाँ पर मैं circle class का object बनाऊंगा तो यहाँ पर हम लिखना circle और इसके अंदर मैं pass करूँगा 4.0 similarly हम एक player का भी object बनाएंगे यहाँ पर यहाँ पर मैं player class का use करूँगा और यहाँ पर मैं नाम पास करूँगा smiley तो इस तरीकी से हमने दो objects बनाए है तो type checking क्यों होता है कि हम runtime पे check कर रहे होते हैं कि इस object का type क्या है based on that हम कुछ conditions execute करते हैं या फिर कुछ code execute करते हैं तो यहां पर मैं if condition लगा के दिखाता हूं तो यहां पर मैं लिखता हूं if circle अब type checking के लिए मारे पास एक operator है is operator जिसका हम use करेंगे तो यहां पर मैं लिखता हूं is circle तो यह हमारा object है और यह हमारी class है तो इस operator का use करके हम check करते हैं कि यह जो हमारा object है वो circle class का है तो यहां पर मैं print and in लगाता हूं और यहां पर मैं लिखूंगा this is circle और इसको run करके दिखाता हूं तो यहाँ पर आउटपूर्ट देख सकते हैं, this is circle आ गया है, तो अब आप कहेंगे कि यह तो circle का यह object था, इसको check करने की क्या जरूरत है, तो क्या होता है कि कुछ runtime पर ऐसी situations आती हैं, जहाँ पर मार पास कुछ array of objects होते हैं, तो हम object का type identify करते हैं, कि वो किस type का है, और based on that हम कुछ actions perform करते हैं, अग kotlin का compiler इतना smart है कि वो compile time पर भी check कर लेता है, कि जो types हैं, वो compatible हैं कि नहीं, तो अगर मैं यहाँ पर circle की जगा player लिख देता हूं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, वो यहीं पर बता रहा है, कि जो यह types हैं, वो compatible नहीं है, मनला वो compile time पर ही मुझे बता रहा है, तो इस तरीके से इस operator की मदद से हम लोग type checking करते हैं, तो आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर मैं इस code को remove कर देता हूं, तो smart casting को explain करने के लिए, यहाँ पर मैं एक array बनाता हूं, तो इसको मैं भी explicitly define कर देता हूं, तो यह मैंने एक array बनाया है, जिसके अंदर हमारे पास दो objects हैं, एक circle को object और एक player को object है, तो इस पर मैं एक loop लगाता हूं, तो यहाँ पर मैं लिखता हूं, for obj in air, तो सबसे पहले इसके अंदर मैं type checking करता हूं, तो यहाँ पर मैं लिखता हूं, obj is circle, अब क्योंकि मुझे मालूम है कि इसके अंदर सिफ दो यह objects हैं, एक circle का object और एक player का object है, तो यहाँ पर मैंने condition लगाई है, if obj is circle, तो वो क्या करेगा, obj dot, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो हुमारा reference है, वो तो draggable का है, बड़ यहाँ पर जितनी भी हमारे पास properties और method आ रही हैं, वो circle class के आ रही है, तो यहाँ पर smart casting work कर रही है, अब क्योंकि हमने इसके उपर if condition लगा रही है, जो check कर दे कि obj circle है, तब ही code execute होगा, तो kotlin ने यहाँ पर smart casting कर दिये, और यहाँ पर obj को smart cast करके, इसको circle बना दिये, तब ही यहाँ पर आप देख सकते हैं, जितने भी हमारे पास area method है, radius property, वो यहाँ पर आ रही है, तो यहाँ पर मैं इसका area method call करके दिखाता हूँ, तो यहाँ पर मैं इसके आगे printer ले लगा रखिये, जो check करें उसका type, तो उसने identify कर लिया कि इस if के अंदर तो वही वाला code होगा, जो circle के लिए है, तो उसने उसको smart cast कर दिया, circle में, उसके बाद यहाँ पर मैं एक else condition लगाता हूँ, अब क्योंकि मुझे मुझे मालूम है कि जो हमारे array के अंदर सिर्फ दो यह object है, एक circle का object और एक player का object है, तो circle वाला object तो यहाँ पर handle हो जाएगा, क्योंकि यह if condition true हो जाएगी, तो यहाँ पर player का यह object आएगा, तो यहाँ पर player का function call करना चाहूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते है, player का कोई भी function नहीं आ रहा है, सिर्फ drag function आ रहा है, क्योंकि यह draggable का reference मतलly यहाँ पर smart class नहीं करपा रहा है, क्योंकि यहाँ पर identify का object किस type का है, डल Ryan Time posts पे कोई और भी object हो सकता है, किसी और class कい भी object हो सकता है, तो identify नहीं करपा रहा है, तो जैसी यहाँ अपर player वाले methods आ रहे हैं, तो यहां पर मैं same name call करके दिखाता हूं, तो इसको run करता हूं, तो यहां पर आप दिख सकते हैं, circle का area आ गया है, क्योंकि हमने यह वाला method call करता हूं, और next file line में हमारा पास player की information आ रहे है, तो इस तरीक से हम लोग type checking और smart casting करते हैं, तो एक और scenario दिखाता हूं, तो यहां पर मैं class add कर देता हूं अभी जल्दी के लिए, test name की, और यहां पर इसका object बनाता हूं, तो यहां पर आप देसकते हैं, मुझे error दे रहा है, क्योंकि यहां पर मैंने explicitly defined की होगा है, कि सिर्फ draggable वाली आएंगे, बट test class ने कोई draggable implement नहीं किया है, तो यहां पर यह error दे रहा है, तो इसको मैं यहां से remove कर देता हूं, तो यहां पर आप देसकते हैं, इसका type जो है, वो array of any है, क्योंकि जो any है, वो सबकी super class होती है, इसलिए यहां पर array of any आ रहा है, तो इसको run करके दिखाता हूं, तो यहां पर आप देसकते हैं, error आगे, class cast exception की, तो क्योंकि हमने यहां पर क्या किया है, कि object को पहले player पर cast किया है, उसके बाद इसका function call कर दिया, अब क्योंकि जो हमारा test का object है, उसको थो हम player में convert नहीं कर सकते हैं, तो यहां पर आप दिख सकते है, error आई है, test cannot be cast to player, तो जब भी आपको इस तरीके का code लिखें, तो make sure करें कि पहले उसका आप type check करें, उसके बाद उसको cast करें, तो इस तरीके की errors बहुत आती है, Java के अंदर, तो kotlin चाता है कि इस तरीके की errors को हम prevent करें, तो exceptions क्या होती है, उसके बारे में हम आगे discuss करेंगे, तो यह था हमारा casting औ प्लीज लाइक करें, अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब करें, थैंक यू फो वाचिंग, आपका दिन चुबो, धन्यवाद,